हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? Welcome to my channel Glam Up Beauty and Tips. Guys, winter winter का सीज़न है, हम स्वेटर के साथ साड़ी को ड्रेप कर सकते हैं। तो आज मैंने साड़ी के साथ, स्वेटर के साथ साड़ी ड्रेप किया है। ट्यूटोरियल पूरा फुल रहेगा, आप प्लीज़ एंड तक बने रहें। और मैंने हील्स पहना है विद सॉक्स, और मैंने आज अनइवन से साड़ी पहना है। आ, बहुत अलग वाला ट्यूटोरियल रहेगा ये, तो प्लीज़ बने रहे और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। हम हमेशा परफेक्टली साड़ी पहनते हैं, थोड़ा इम्परफेक्ट साड़ी मैंने पहना है आज। तो चलिए देखते हैं कैसा आता है लुक्स। और स्वेटर के साथ मैंने पहना है, ठंडी का सीज़न है, चाहे कितना भी हम लोग स्टाइल कर लें ठंड तो लगती है। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ मैं आज का वीडियो, और आप लोग कमेंट में बताइएगा आप लोगों को कैसा लगा मेरा वीडियो। तो पहले मैंने ये अंडरस्कर्ट पहना है और उसके साथ मैंने पहना है शूज़, वेलवेट का शू है मेरा, विथ सॉक्स मैंने पहना है। और स्वेटर को हम ब्लाउज़ की तरह यूज़ कर सकते हैं। स्वेटर को ले और एक रबर बैंड से इसको आ, करके ऐसे करके बिल्कुल ब्लाउज़ की तरह बना लें। उसके बाद हम करेंगे साड़ी का ड्रेपिंग। साड़ी का ड्रेपिंग हम आज थोड़ा ऊपर से करेंगे। नॉर्मली जो साड़ी हम पहनते हैं उसका फॉल हम हमारा फ्लोर को टच करता है, लेकिन आज जो मैंने साड़ी ड्रेप किया है वो थोड़ा मैंने ऊपर करके साड़ी को ड्रेप किया है। इससे बहुत स्मार्ट वाला एक लुक आ जाती है। पार्टी वगैरह में हम लोग ऐसे ड्रेप करके जा सकते हैं। तो ये देखिए, मैं मेरा जो फॉल है वो थोड़ा ऊपर है, बहुत स्टाइलिश लुक देता है। और फिर हम करेंगे पल्लू का एरिया। तो पल्लू के लिए रफली इसको अरेंज कर ले। और आज मैंने अल्ट्रा लो वेस्ट पे साड़ी को ड्रेप किया है। और साड़ी का जो लेंथ है, पल्लू का जो लेंथ है वो थोड़ा ज़्यादा रखें। जो लुक है हमारा वो मैं थोड़ा आज ज़्यादा रखूँगी, बड़ा रखूँगी। तो उसके बाद जो बॉर्डर है उसको घुमा के ले लें और ध्यान रखें लूप हमारा बड़ा रहे। बहुत स्मार्ट लुक ये देता है। अनइवन से साड़ी मैंने पहना है, थोड़ा अलग करने का मैंने ट्राई किया है। आप लोग कमेंट में बताइएगा कैसा लगा आप लोगों को। तो ये देखिए, मैं विदाउट सेफ्टी पिन मैं इसको टक इन कर रही हूँ। आफ्टर टक इन बनाना है हमें प्लीट्स, फिर मैं कर करूँगी इसके प्लीट्स। तो प्लीट्स भी हमें थोड़ा ऊंचा करके बनाना है। तो इसको मैंने, क्योंकि आज मैंने अनइवन से साड़ी पहना है, तो इसको पहले हमारा जो प्लीट्स है उसके लिए थोड़ा ऊंचा हमें करना है और फिर टक इन करना है मटेरियल को, साड़ी को।
तो ये देखिए मैंने थोड़ा ऊपर करके इसको टक इन कर लिया है। अब मैं बनाऊंगी प्लीट्स। जैसे हमारा प्लीट्स बनता है वैसे ही प्लीट्स बना ले। थ्री फिंगर के मदद से जितना भी प्लीट्स आए उतने प्लीट्स बना ले और इसको भी हमें थोड़ा ऊपर करके ही टक इन करना है। तो ये देखिए मैं इसको प्लीट्स को मैं सही से अरेंज कर रही हूँ। थोड़ा हाथ से प्रेस करके इसको अरेंज कर ले। बहुत नीटली करने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा ऊपर ऊपर से इसको प्रेस कर करके जस्ट इसको बिठा ले, क्योंकि ये मेरी थोड़ी रफ थोड़ी tough rough and tough sari है। तो मैं इसको थोड़ा सा कर रही हूँ, इसको थोड़ा सा मैंने हाथ से प्रेस करके बिठा लिया और ऊंचा करके ही, थोड़ा सा ऊंचा करके ही इसको हमें टक इन करना है। विदाउट पिन लगा के टक इन करें। आफ्टर टक इन हमें पिन से जस्ट इसको अरेंज करके रखना है और पिन करना है ताकि प्लेट्स इधर उधर चला चला ना जाए। तो ये देखिए मैंने टक इन कर लिया है। बिल्कुल परफेक्ट होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम आज थोड़ा डिफरेंट लुक क्रिएट कर रहे हैं। तो उसके बाद जो पिन है उसको पिन को प्लीट्स में लगा लें। तो पिन मेरा लग गया। इसके बाद हम करेंगे प्लीट्स। प्लीट्स करेंगे अरेंज, जितना भी हो उतना ही कर लेंगे और फिर हम बनाएंगे इसका पल्लू का एरिया। अब देख सकते हैं बिल्कुल ऊंचा एकदम इम्परफेक्ट सा मैंने साड़ी आज ड्रेप किया है। कभी-कभी इम्परफेक्शन भी ज़रूरी होता है हमारी लाइफ में, क्योंकि हम हमेशा परफेक्ट नहीं होते हैं। तो ये साड़ी में भी इम्प्लाई होता है। मैंने आज बिल्कुल अलग सा साड़ी मैंने ड्रेप किया है, अपने आइडिया से ड्रेप किया है। तो आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब करें और शेयर कीजिएगा अगर आप लोगों को अच्छा लगता है मेरे वीडियोस तो। एंड प्लीज़ कमेंट में बताइएगा आप लोगों को ये इम्परफेक्ट वाला साड़ी ड्रेपिंग कैसा लगा। तो रफली इसको मैंने कर लिया, प्लीट्स को, जो पल्लू के प्लीट्स है उसको मैंने बना लिया और उसके बाद इसको हाथ से मैं प्रेस कर करके थोड़ा थोड़ा करके प्रेस करके इसको मैं बिठा रही हूँ। आप चाहे तो इसमें जॉर्जेट का साड़ी भी यूज़ कर सकते हैं, बट आज मैंने ये वाला मटेरियल यूज़ किया है। थोड़ा ये स्टिफ है, रफ़ है, तो इसको मैं हाथ से ही अरेंज करके प्रेस करके इसको मैं सही कर रही हूँ। और स्वेटर के साथ मैंने ड्रेप किया है। स्वेटर एल्बो स्लीव्स तक मैंने लिया है थोड़ा, क्योंकि ये मेरा क्वार्टर स्लीव्स स्वेटर है तो मैंने इसको थोड़ा सा ऊपर करके एल्बो स्लीव्स बना लिया है। बहुत स्मार्ट लुक ये देता है। तो आप देख सकते हैं ये मेरा कंप्लीट हो गया पल्लू का एरिया बनाना। और थोड़ा सा इसको टक इन करके ले ताकि शूज़ के जो हील्स है, हील्स के नीचे मटेरियल आ ना जाए।
तो ये हो गया मेरा पल्लू का एरिया कंप्लीट। और यहाँ पे हमें एक पिन लगाना है और जो पल्लू वाला शोल्डर प्लीट्स है उसको भी थोड़ा अरेंज करके मुझको सेफ्टी पिन मैं लगा लूँगी। और जो मेरा हेयर स्टाइल है, मेरे हेयर स्टाइल के लिए मैं बता दूँ, मैंने स्मूथनिंग किया था ऑलमोस्ट वन ईयर बैक। तो मेरे हेयर्स एक्चुअली में बहुत कर्ली है, तो मेरे आधे बाल कर्ली हो चुके हैं और आधे स्ट्रेट है। तो मैं बहुत ज़्यादा डिफरेंट वाले जो हेयर स्टाइल्स हैं मैं नहीं कर सकती, क्योंकि कर्ली हेयर्स में डिफरेंट स्टाइल्स नहीं जाता है, बहुत प्रॉब्लम होती है मुझे। आ, मेरे जो कर्ल्स हैं बहुत घने हैं, तो मैं डिफरेंट स्टाइल्स इसलिए नहीं ट्राई कर पाती हूँ क्योंकि मेरे हेयर्स बहुत बहुत ज़्यादा कर्ली है। तो ये देखिए, ये मेरा हो गया शोल्डर प्लीट। शोल्डर में मैंने पिन लगा लिया और यहाँ पे एक पिन अलग से लगा लें ताकि जो पल्लू वाला एरिया है हमारा वो सही से अपनी जगह रहे। तो गाइस मेरा हो गया साड़ी ड्रेपिंग कंप्लीट। बिल्कुल अनइवन से साड़ी मैंने पहना है और स्वेटर के साथ पहना है। स्वेटर को ब्लाउज़ की तरह मैंने यूज़ किया है। तो ये देखिए, ये मेरा हो गया लुक कंप्लीट। और ये ये है मेरा लो बन, मैं ऐसे ऐसे ही मैं हेयर स्टाइल कर पाती हूँ। तो ये देखिए, और ये मेरे झुमके। तो हो गया मेरा लुक कंप्लीट। आप लोगों प्लीज़ बताइएगा आप लोगों को कैसा लगा ऐसे इम्परफेक्ट वाला साड़ी का ड्रेपिंग। तो आज के लिए इतना ही गाइस, फिर मिलेंगे। Bye and good night.